यह इंटरनेट और वर्ल्ड वाइड वेब के बारे में एक संक्षिप्त और जानकारीपूर्ण वीडियो है। इंटरनेट दुनिया भर के कंप्यूटरों का अंतर्संबंध है। यह एक विशाल मकड़ी के जाल की तरह है। यह सभी कंप्यूटर सिस्टम को एक साथ लाता है। अंततः इंटरनेट बनाने के लिए अरबों कंप्यूटर आपस में जुड़े हुए हैं। हम इंटरनेट का उपयोग ब्राउज़र के माध्यम से करते हैं। उदाहरण के लिए गूगल क्रोम, माइक्रोसॉफ्ट एड्ज, मोज़िला फ़ायरफ़ॉक्स आदि। यह वर्ल्ड वाइड वेब के माध्यम से किया जाता है। इंटरनेट और वर्ल्ड वाइड वेब अलग अलग है। इंटरनेट दुनिया भर के अरबों कंप्यूटरों का अंतर्संबंध है। लेकिन वेब इंटरनेट पर मौजूद जानकारी है जिसमें email, chat, file sharing program आदि शामिल है। इंटरनेट एक विशाल नेटवर्क जैसे उपग्रह, सेलुलर नेटवर्क और भौतिक केबल से बना है। विकिपीडिया, गूगल, बीबीसी आदि जैसी वेबसाइटों के server जानकारी एकत्र करते हैं। हम desktop computer, laptop, cell phone, tablet आदि जैसे उपकरणों को client कहते हैं। ग्राहक चित्र, ऑडियो, वीडियो, पाठ्य जानकारी जैसी सामग्री का अनुरोध करते हैं। इंटरनेट सेवा प्रदाता isp नामक एक संगठन उपभोक्ताओं को यह जानकारी प्रदान करने में मध्यस्थ के रूप में कार्य करता है। isp यह बदले में लाखों या अरबों कंप्यूटरों को एक साथ जोड़ता है। यह अंततः एक विशाल नेटवर्क का निर्माण करेगा जिसे इंटरनेट कहा जाएगा। जब हम किसी नेटवर्क पर डेटा भेजते या प्राप्त करते हैं तो हमारा कंप्यूटर आईपी और मैक एड्रेस होना चाहिए। नेटवर्क पर एक डिवाइस का अपना विशिष्ट पहचानकर्ता होता है जिसे मैक एड्रेस कहा जाता है। आईपी पता हमारे घर स्थान के पते के समान है।
एक नेटवर्क में डेटा पैकेट के माध्यम से भेजा जाता है, जो बाइनरी अंक शून्य और एक का संयोजन होते हैं। डेटा को ऑडियो, वीडियो, इमेज, टेक्स्ट इत्यादि जैसे पैकेटों में तोड़ा जा सकता है और गंतव्य तक पहुँचने पर उन पैकेटों को क्रम में फिर से इकट्ठा किया जाता है। यह इंटरनेट और वर्ल्ड वाइड वेब के बारे में बुनियादी जानकारी है। यदि आपको यह वीडियो उपयोगी लगे तो कृपया इसे लाइक करें और अपने दोस्तों को शेयर करें। कृपया इस चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।